हेई गाइज कैसे आप सब आई होप आप सब बेटर होंगे और आज मैं आपके सामने एक comparison लेके आया हूँ एक realme watch है left side में और right side में हमर पास zebronix की watch है यह मेरे को दो दिन पहले ही रिसीव हुई है और आज मैं आपके सामने दोनों का comparison करूंगा और साथ में बता हूँगा कि कौन सी watch बेटर है और इसके कुछ aspects के बारे में बात करेंगे aesthetics के बारे में बात करेंगे build quality के बारे में बात करेंगे और बीड क्वालिटी किसकी बेटर है उसके बारे में बात होगी और साथ ही में आपको कौनसी ब्टर लगती आप मेरे को कमेंट बोक्स में बदा सकते हो tp वीडियो पर चलते हैं और बात करते हैं यहां पर Realme watch की यहां पर मैं अल्रेडी इसकी unboxing कर चुक हो अगर आपको इसकी unboxing देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हो और वीडियो को check out कर सकते हो आप मैं बात करते हूं यहां पर aesthetics की looks की यहां पर best look as का Realme का जैन को reanimation camera on drop everyone at our property all and and the hour are on of bar at our um अबर on off कि यहां नगापय और साथी में अपर control का भी है जिससे में डेशान और यहां पर केष्क्रेठक की decide करनो तो इसको मैं already क्यों बेटर नहीं है क्योंकि रैशे सोन लगते हैं हमारे हाथों पर जब इसको लगातारा पहन के रखते हो और वहीं अगर मैं बात करूं आप सभी से यहां पर की यह थोड़ा प्रीम्यम फील О deal और उसी गे साथ चाहँं पर बात करूं प्रोट करों की की बात करते हैं और पकूर्पτη की यहां पर हैसे यह सकते हो और ह। ढाले चाहिं है और राइट और लेट साइड में रखे होएं तो यहां पर मेरे को स्टैप कॉलिटी ऑविसी बात है जैब दॉन इसकी बेश्ट लगती है अब हम बात करते हैं यहां पर फीचर्स की फीचर्स की अगर मैं बात करूं यहां पर प्लस पॉंट आपको मिल जाता है रियली वाच में रियली वाच में अस्पीचर्स में52 मॉनिटर अपको और जैसे ही आप यहां पर स्वाइब करते हो दो नीचे से से अपकी तरफ और यहां पर भी आपनिमfully अपको मिल जाते हैं दोनों में step counter यहां पर workout है और यहां पर SPO2 monitor है, heart rate scanner है और activity tracker है, sleep monitor है, music है, camera है, find my phone है, mediation, alarm, stopwatch, weather और यहां पर अगर हम देखें, यह थोड़ा सा laggy feel होता है, और यहां पर steps है, messages है, sleep है, HR है, heart rate monitor जिसको कहते हैं, और training है, weather है, और साथी में बहुत जल्दी off हो जा रहा है, music है, brightness है, camera है, smartwatch है, मतलब stopwatch है, flashlight है, mode है यहां पर, right, तो यहां पर that state इतना ही इसमें दिया गया है और अगर मैं उपर से नीचे की तरफ swipe करूँ, यहां पर कुछ notification दिखाता है, बट यहां पर अगर मैं नीचे की तरफ swipe करूँ, यहां पर कुछ features दिखाता है यहां पर इसके, जैसे कि toggle menus है, यहां पर आपको दिखाता है, brightness का, torch का, और यहां पर आप silent पर कर सकते हो, यहां पर सेटिंग पर चला जाते हो बत अगर में बात को यह यह जो दिए और आप को लेड़ को में आपको लेफ्ट-साइड में जैसी आप सब्सक्राइब करते हैं यह शाथ में पर यहां पर जुच नहीं दिया गया है यहां पे Zebronics ले आती है बाजी और यहां पे बात करेंगे heart rate की अब heart rate में आपको measure करके दिखा जाता हूं यहां पे straight away सको पहन लेते हैं तो looks के मामले में आप देख लेना कौन सी better है आप सभी को लगरी है तो यहां पे मैं Zebronics की पहन लेता हूं वाच यह मैंने Zebronics की पहन लिए और यह Realme की भी मैंने पहन लिए तो overall यहां पे जो look देख सकते हैं अब अब हम बात करते हैं यहां पे heart rate monitor की अब straight away यहां पे चलते हैं heart rate अब यहां पे भी हम heart rate पे चलते हैं measure हो रहा है दोनों में तो यहां पे देखते हैं कौन सा पहले बतायता है यहां पे Realme मेरे खाल से गलत दिखा रहा है और यहां पे Zebronics अच्छा दिखा रहा है क्योंकि मैं भी straight से चड़के आया है उपर की साइड तो यहां पे देख सकते हो आप और looks के मामले में जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो all in all यहां पे जो Zebronics का look है वो मेरे को ज्यादा पसंद आया अब हम बात करते है build quality की, build quality की अगर मैं बात करूँ आप सभी से, simple सी बात है यहां पे build quality मेरे को better लगती है Zebronics की, yes, yes my dear friends Zebronics की build quality बहुत अच्छी है, क्यों क्योंकि इसमें all in all यहां पे metal का यूज किया गया है, पूरा का पूरा यह जो cabin है, यह metal का यूज किया गया है साथ में जो power button यह भी metal की दी गई है, और यहां पे hard plastic दी गई है, अब अगर मैं real me की बात करूँ, real me में यह पूरा का पूरा glossy finish है, यह पूरा का पूरा plastic है, और finishing इसकी अच्छी दी गई है, बट अगर मैं बात करूँ आप सभी से, यहां पे जो all in all चलेगी जादा watch, वो यह चलेगी zebronics की, क्योंकि इसका weight भी है, इससे double weight में होगी है, इसका weight भी जादा है, तो यहां पे premiumness थोड़ी से feel होती है, और आप से मैं बात करूँ, यहां पे looks के मामलें पीछे की side आप देख सकते हैं, heart rate monitor और साथ में SPO monitor यहां पे real me में दिया गया और यहां पे सिर और दोनों ही water resistant है, आप इससे swimming नहीं कर सकते हो, नहीं zebronics के नहीं, आप real me से, और दूसरी बात, यहां पे दोनों ही में आपको GPS नहीं मिलता है, किसी में भी GPS नहीं मिलेगा आपको, और अगर मैं बात करों यहां पे real me में एक plus point है, यहां पे SPO monitor यहां पे SPO monitor आपको नह नहीं करता है, और यहां पे थोड़ा सा lagginess आपको दिखती है, यहां पे जैसे ही यह देखो, यह देखो, यह देखो, lagginess दिख रही है, but इसमें real me में कोई lagginess नहीं दिखती है, आपको, as it is सीधे मिल जाता है, right, तो इस तरीके से आप देख सकते हो, और उसी के साथ अग यहां पे जो zebronics है, यहां पे जो zebronics है, यहां पे यहां पे बात करूँ है, और यहां पे अगर मैं बात करूँ है, जो real me में है, वो एकदम अच्छा नहीं बताता है, बिल्कुल भी, और नाम मातर के लिए दिया गया है, इसको आप as a medical instrument यूज नहीं कर सेगे, first of all, जो looks है, यहां पे जो price point है, वो भी जादा कम है, यहां पे zebronics का, zebronics लांच हुआ था, पच्छिस ओ रुपे में, 2499 में, अपनी official website पे, बटी Amazon पे introductory offer में, festive season में, आपको 1699 में मिलता है, येस, आपको 1699 में मिलता है, और real me का आपको, अभी भी watch 32 रुपे के करीम मिलेग आपको, आप flip card पे search करोगे तो, यहां पे बहुत बड़ा price difference है, 1700 versus 32, तो overall double हो जाता है, तो आप जा सकते हो, यहां पे zebronics की तरफ, और zebronics का look है, और zebronics का feel है, यह बहुत जादा बेटर मिलता है, प्रीम मिलता है आपको, और यहां पे मैं बात करना चाहूंगा, एक इसकी UI की, UI मेरे को Realme का ज़्यादा बेटर लगा, yes, Realme का ज़्यादा बेटर लगा इससे, क्योंकि इसमें UI थोड़ा सा card ratio, थोड़ा सा laggy feel होता है, और अगर मैं watch faces की बात करूँ, आप यहां पे watch faces change कर सकते हैं, इसको भी hold कर गे रखोगे, तो यहां पे watch faces change करने का option आप आपको आजाता है, यहां पर दिख सकते हो, different तरीकी के watch faces है, Realme में, अब भी approximately 35 watch faces आपको मिलते हैं, watch में, watch में आपको 6 से 7 मिलते हैं, और application में आपको, कम से कम यहां पे 35 to 40 watch faces मिलते हैं, और अगर मैं Zebronis की बात करूँ, यहां पे बहुत सारे watch faces मिलते हैं, hundreds of watch faces मिलते हैं और यहां से भी आप 6 watch faces control कर सकते हो, अपने, आपको जो लगाने, यहां पर थोड़ा सा, copy की गई है, जैसे कि आप देख सकते हो, Amazfit से, तो, अगर मैं all in all money for value की बात करूँ, तो right side में आप Zebronis का ले सकते हो, brand, और left side में हमारा Realme का है, तो obviously आपको कम price में ज्यादा value मिल और आपको एक बहतरीन review में लेकर आने मालों, और अगर आपको इसको buy करना है, तो आप मेरे से पूछ सकते हो, मैं description link में आपको link भी दे दूँगा, जिससे आप buy कर सकते हो, और directly आप मेरे से comment box में पूछ सकते हो, तो मैं आपको इसकी link दे दूँगा, अभी डिरेक्ली य में अगर आपको पूछना है तो आप मेरे से पूछ सकते हो, दोनों ही में गए लग लाग लास तरी मिलती है, यह मैं आपको बतायता हूँ, तो straight away, thank you, thank you very much, stay home, stay safe, stay healthy, मेरे चैनल को subscribe करो, और आपके लिए बहुत ही अच्छी-छी डील में लेके आने वाला हूँ, और daily basis पर वीडियो डालूँगा जिससे कि आपको यहां पर कुछ नॉलेज भी मिले और साथ में आपको जो value है, जो आपको branded product है, वो cheap price में आपको मिल सके, so thank you, thank you very much, stay home, stay safe, stay healthy.